हंस ले गाले है सुहाना ये सफर, तुमको लगे हमारी ये उम्र, ये दिन तो लाता है प्यारे नजारे।
दोस्तों क्या आप भी चाहते हो कुछ इस प्रकार का एक birthday status video create करके किसी के भी बर्थडे में विश करना? तो इस तरह का birthday status video किस तरह से क्रिएट करना है आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को सिखाऊंगा। और दोस्तों इस तरह का जो birthday status video है आप लोग किसी के भी पिक्चर से बना सकते हो। अगर दोस्तों खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर दोस्तों आप लोग चाहते हो मेरे से क्रिएट करवाना कोई भी status video तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर जरूर मैसेज करना, नहीं तो दोस्तों आप लोग इस नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार का birthday status video create करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, KineMaster app को ओपन करना है। दोस्तों आप लोग KineMaster app को जैसे ओपन करोगे आपका KineMaster का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्रिएट न्यू के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको दोस्तों सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पर थ्री इस टू फोर रेशियो। इसको सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे एडवांस सेटिंग पर आना है और दोस्तों यहाँ पर फोटो डिस्प्ले मोड को कर लेना है फुल स्क्रीन और डिफॉल्ट फोटो ड्यूरेशन को कर लेना है वन सॉरी दोस्तों फोर पॉइंट फाइव सेकेंड। और दोस्तों यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन को आपको वन पॉइंट फाइव सेकेंड एडजस्ट करना है। दोस्तों ये जो ड्यूरेशन है आपको दोस्तों इस तरह से रेड दोस्तों यहाँ पर डॉट आपको देखने को मिल रहा है, मतलब लाइन, इसको आपको ऊपर नीचे करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सेकंड एडजस्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दोस्तों नीचे क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको एक बार बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद यहाँ पर आपको एक मीडिया का ऑप्शन मिलेगा। इस मीडिया ऑप्शन पर जाकर कम से कम दोस्तों थर्टी सेकंड वीडियो के लिए दस से बारह फोटो आपको ऐड करना है। दोस्तों फोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों मान लो फोटो ऐड करने के बाद अगर आपका फोटो का इंटरफेस मान लो दोस्तों यहाँ पर फ्रेम के हिसाब से अगर बहुत ही अगर छोटा हो रहा है तो आपको दोस्तों क्या करना है, दोस्तों यहाँ पर जो नीचे आपको फ़ोटो देखने को मिल रहा है इस फोटो में आपको क्लिक करना है और आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेन एंड जूम का, ठीक है। तो इसमें आपको क्लिक करना है और आपको दोनों उंगली से फ़ोटो को जूम करना है इस तरह से। और दोस्तों जूम करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको साइड में एक डबल लाइन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपको क्लिक करके एडजस्ट कर लेना है। तो इसी प्रकार से आपको वीडियो के एंड तक एडजस्ट करना है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर आपको माइनस का आइकन पर क्लिक करना है, जो कि दोस्तों दोनों फोटो के मिडिल में आपको मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों कोई भी एक माइनस का आइकन पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आ जाना है स्टेप स्लाइड, ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर आना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको जीरो वन को सिलेक्ट करके नीचे कर लेना है अप्लाई टू ऑल। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखोगे तो सभी फोटो में जीरो वन ही सिलेक्ट हुआ है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से आपको दोस्तों जीरो वन से लेकर दोस्तों जीरो सिक्स तक कुछ इस प्रकार से आपको दोस्तों सभी इफेक्ट को एडजस्ट कर लेना है कुछ इस तरह से, ठीक है। और दोस्तों वीडियो के एंड तक एडजस्ट कर लेने के बाद आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में। और एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर जो स्टेप स्लाइड पर ट्रांजैक्शन इफेक्ट है आपको दोस्तों यहाँ पर होम वाला आइकन पर जाकर आपको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग एक चीज़ देखोगे, ये जो वीडियो का लेंथ है करीब दोस्तों थर्टी सेकंड से थोड़ा ज़्यादा हो रहा है।
तो दोस्तों यहाँ पर थर्टी सेकंड करने के लिए आपको दोस्तों फर्स्ट फोटो का लेंथ को थोड़ा बहुत आपको इस तरह से कमा लेना है। और दोस्तों जो एंड पोजीशन का फोटो का लेंथ है इसको भी आपको दोस्तों थोड़ा बहुत कमा लेना है। और लास्ट फोटो में आपको क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको ट्रिम ऑप्शन पर जाकर राइट साइड आपको दोस्तों कट कर लेना है, ठीक है, जो कि आपका वीडियो का लेंथ थर्टी सेकंड हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक एरो दिखने को मिलेगा, इस एरो में आपको क्लिक करना है, रेजोल्यूशन और फ्रेम रेट। दोस्तों यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन को करना है ten eighty P, frame rate को सिक्सटी एफ पी एस और ब्राइट को आपको करीब दोस्तों टेन एम बी पी एस कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको सेव एज वीडियो का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करके वीडियो को सेव एज कर लेना है, ठीक है। जैसे दोस्तों वीडियो पूरा सेव हो जाएगा आपको दोस्तों पूरा बैक आ जाना है। नेक्स्ट आपको दोस्तों ये जो फर्स्ट वाला प्रोजेक्ट देखने को मिल रहा है इसका थोड़ा बगल में आपको थ्री डॉट मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करके आपको दोस्तों डुप्लीकेट का ऑप्शन पर आना है और दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है सिक्सटीन इस टू नाइन। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे डुप्लीकेट का ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। और दोस्तों ऊपर वाला प्रोजेक्ट को ओपन करना है तो इस प्रकार का आपको इंटरफेस दिखने को मिलेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट आपको क्या करना है, फोटो में क्लिक करना है, फिर से आपको पेन एंड जूम का ऑप्शन पर जाना है, फिर से आपको दोनों उंगली से फोटो को फ्रेम में जूम करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको फ्रेम के मिडिल में अच्छे से फोटो एडजस्ट करने के बाद डबल लाइन में क्लिक कर लेना है, ठीक है। जितना फोटो है दोस्तों सभी फोटो को इस तरह से आपको सबसे पहले फिल स्क्रीन करना है, उसके बाद आपको फ्रेम में एडजस्ट करना है और डबल लाइन में क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो इसी तरह से दोस्तों मैं क्या करता हूँ, फटाफट से वीडियो के एंड तक मैं सभी फोटो को इस तरह से फिल स्क्रीन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आप सभी को दिखाता हूँ। दोस्तों वीडियो के एंड तक सही फोटो को एडजस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी एक आपको दोस्तों ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर क्लिक करना है। दोस्तों ये जो स्टेप स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट इसको आपको चेंज करना है। इसके जगह पर आपको दोस्तों क्या करना है, आपको दोस्तों आ जाना है क्लासिक ट्रांजैक्शन पर और आपको सिलेक्ट करना है जूम आउट और नीचे कर लेना है अप्लाई टू ऑल, तो सभी फोटो में एडजस्ट हो जाएगा। फिर से आपको दोस्तों फोटो में इस बार क्लिक करना है और आपको इस तरह से आपको विग्नेट को ऑन करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर जितना फोटो है दोस्तों सभी फोटो में क्लिक करके इस तरह से वीडियो के एंड तक विग्नेट को ऑन करना है। ऑन करने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है, लेयर ऑप्शन पर जाकर इफेक्ट ऑप्शन पर आना है, बेसिक इफेक्ट पर आकर ब्लर वाला इफेक्ट को ले लेना है और लेने के बाद इस तरह से वीडियो के चारों ओर आपको ब्लर करना है। यहाँ पर सेटिंग ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको थ्री कर लेना है और इसका जो लेंथ है पकड़ के आपको वीडियो के एंड तक लेकर चले जाना है। लेकर जाने के बाद आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में और दोस्तों यहाँ पर आपको लेयर ऑप्शन पर क्लिक करके आपको ऊपर मीडिया ऑप्शन पर जाकर आपको दोस्तों टेम्पलेट वीडियो को लेना है। दोस्तों टेम्पलेट वीडियो को लेने के बाद आपको यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन पर जाकर फिल स्क्रीन करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे मिलेगा दोस्तों ब्लेंडिंग ऑप्शन, इसमें आपको क्लिक करके आपको दोस्तों नीचे स्क्रीन पर क्लिक करना है तो इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। फिर से लेयर ऑप्शन पर क्लिक करके मीडिया ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है और इस बार आपको एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेना है।
दोस्तों एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेने के बाद यहाँ पर आपको जो फ्रेम का बॉर्डर देखने को मिल रहा है इसके ऊपर में आपको वीडियो का बैठाना है और इस तरह से आपको जूम कर लेना है, ठीक है। जूम करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड पर क्लिक करना है और आपको क्रॉपिंग ऑप्शन पर जाकर आपको इस तरह से साइड को क्रॉप करना है और दोस्तों यहाँ पर मिडिल में आपको वीडियो को बैठा लेना है, ठीक है। इतना दूर हो जाने के बाद आपको यहाँ पर दो हार्ट फ्रेम मिलेगा, इसमें आपको फ़ोटो एडजस्ट करना है। तो इसके लिए लेयर ऑप्शन पर जाकर मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके कोई भी एक फ़ोटो को आपको लेना है। दोस्तों फ़ोटो को लेने के बाद क्रॉपिंग ऑप्शन पर जाकर मार्क्स ऑन करना है। शेप्स के अंदर आपको दोस्तों हार्ड वाला शेप्स मिलेगा, इसको ले लेना है और इस तरह से दोस्तों हार्ट को थोड़ा ऊपर करना है और फोटो को थोड़ा जूम कर लेना है। और जूम करने के बाद दोस्तों एक बार आपको बैक आ जाना है और आपको इस फोटो का लेंथ आपको दोस्तों हार्ट के साइज मुताबिक आपको जूम आउट जूम इन करके एडजस्ट करके इस हार्ट के ऊपर में आपको अच्छे से एडजस्ट करके बैठाना है, ठीक है। ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड पर क्लिक करना है और आपको दोस्तों इस तरह से फ़ोटो का जो लेंथ है आपको वीडियो के एंड तक आपको स्लाइड करते हुए इस तरह से आपको लेकर चले जाना है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको क्या करना है, ऊपर आपको एक छोटा वाला हार्ट मिलेगा, इसमें भी फ़ोटो ऐड करना है। तो मैं फटाफट से करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों फ्रेम में आपको फ़ोटो एडजस्ट करने के बाद लेयर ऑप्शन पर जाकर टेक्स्ट ऑप्शन पर आना है और दोस्तों जिसके नाम से वाला birthday status बना रहे हो उसका नाम को आपको लिख लेना है और आपको डबल एक ऑप्शन पर आपको बहुत सारा फ़ॉन्ट मिलेगा, जो भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट करना चाहते हो कर सकते हो। और दोस्तों थोड़ा बहुत आपको इसको जूम करके आपको दोस्तों जिस पोजीशन में आपको बेटर लगता है उस पोजीशन में आपको बैठे लेना है और इसका जो लेंथ है इस तरह से आपको स्लाइड करते हुए लेकर चले जाना है दोस्तों वीडियो के एंड तक, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आ जाना है दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में और दोस्तों birthday song आप जो भी ऐड करना चाहते हो तो आपको ऑडियो ऑप्शन पर जाकर सॉन्ग ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारा आपको दोस्तों सॉन्ग डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर सॉन्ग देखने को मिलेगा। कोई भी एक सॉन्ग में आपको क्लिक करके प्लस वाला आइकन में क्लिक करोगे तो दोस्तों नीचे सॉन्ग ऐड हो जाएगा। और दोस्तों सॉन्ग ऐड हो जाने के बाद एक बार वीडियो को जैसे आप लोग प्ले करोगे आपका भी वीडियो दोस्तों कुछ इस तरह से एडिट हो जाएगा। अगर दोस्तों मेरे तरह इस तरह का एडिटिंग क्रिएट करते हुए अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। वीडियो को आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही था।